तो यहाँ पर अगर हम अपने एग्जाम्पल को देखें तो ये हमारा एग्जाम्पल है। यहाँ पर हम बात करेंगे रमेश की। ये हमारा रमेश है। रमेश ने जो है सबसे पहले मैन्युफैक्चरर से रॉ मटेरियल परचेज करा है, उसके बाद उसी रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करके कंज्यूमर को सेल कर दिया। तो मैन्युफैक्चरर ने जो है रमेश को रॉ मटेरियल सेल करा है। तो यहाँ पर अगर मैं बोलूँ कि बायर कौन है और सेलर कौन है, तो आप बता सकते हो मैन्युफैक्चरर जो है वो हमारा सेलर है और रमेश जो है वो हमारा बायर है। रमेश जो है मैन्युफैक्चरर से रॉ मटेरियल परचेज कर रहा है। तो मैन्युफैक्चरर ने रमेश को जो रॉ मटेरियल सेल करा उस रॉ मटेरियल का प्राइस था 20 लाख। ये परचेज प्राइस है रमेश के लिए। तो मैन्युफैक्चरर ने 20 लाख का रॉ मटेरियल रमेश को सेल करा। तो जब भी गुड्स को सेल करा जाता है तो उस समय सेल की अमाउंट के ऊपर टैक्स लगाया जाता है। जीएसटी आने से पहले हमारे पास अलग-अलग तरीके के टैक्सेस थे। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने जो है मैन्युफैक्चरर को बोला कि तुम 20 लाख में रमेश को गुड्स सेल कर रहे हो, तो जब भी तुम गुड्स को सेल करोगे तो उस टाइम पर जो है तुम सेल प्राइस के ऊपर एक्साइज ड्यूटी और वैट लगा लेना। तो यहाँ पर मैन्युफैक्चरर ने बोला ठीक है। तो मैन्युफैक्चरर ने रमेश को कितने में रॉ मटेरियल सेल करा होगा, 20 लाख का हमारा रॉ मटेरियल का प्राइस हो गया। फिर जो है उसके ऊपर 10% की एक्साइज ड्यूटी लगी और 10% का वैट लगा। तो इसका हम टोटल करेंगे और जो भी प्राइस आएगा उस प्राइस पर जो है मैन्युफैक्चरर रमेश को रॉ मटेरियल सेल करेगा। तो यहाँ पर जो है रमेश हमारा बायर है और मैंने आपको अभी बताया था कि बायर जो है सेलर को टैक्स पे करता है। तो ये जो एक्साइज ड्यूटी और वैट है ये रमेश की जेब से निकलेगा। इस टैक्स की पेमेंट जो है रमेश करेगा मैन्युफैक्चरर को। तो टैक्स किसकी जेब से निकला, टैक्स का बर्डन किसके ऊपर आया, बायर के ऊपर। तो रमेश ने सेलर को यानी मैन्युफैक्चरर को इस 20 लाख के ऊपर टैक्स पे करा और फिर मैन्युफैक्चरर ने जो है उस टैक्स को गवर्नमेंट के पास जमा करवा दिया। तो यहाँ तक की बात समझ में आ गई। तो रमेश के पास रॉ मटेरियल आ गया, तो रमेश ने जो है इस रॉ मटेरियल को फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करा। तो फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते समय पर रमेश का प्रोसेसिंग चार्ज लग गया 10 लाख का, यानी रमेश का 10 लाख का खर्चा हो गया। उसके बाद रमेश ने जो है इस फाइनल प्रोडक्ट के ऊपर 4 लाख का अपना प्रॉफिट रखा और फिर जो है रमेश इन गुड्स को कंज्यूमर को सेल करने जा रहा था, लेकिन उस टाइम पर भी जो है सेल करने से पहले रमेश के पास गवर्नमेंट आ गई और गवर्नमेंट ने आकर रमेश को बोला कि तुम जो है गुड्स को सेल करने जा रहे हो, तो जब भी तुम गुड्स को सेल करोगे तो सेल करते समय पर तुम गुड्स के ऊपर टैक्स लगाओगे, 10% के तुम एक्साइज ड्यूटी लगाओगे और 10% का तुम वैट लगाओगे। तो यहाँ पर रमेश ने बोला ठीक है। तो रमेश का प्रोसेसिंग चार्ज और प्रॉफिट जोड़ने के बाद जो फाइनल प्राइस आया था उस प्राइस के ऊपर रमेश जो है 10% की एक्साइज ड्यूटी लगाएगा और 10% का वैट लगाएगा और फिर फाइनली जो भी सेल प्राइस आएगा उस सेल प्राइस पर कंज्यूमर को गुड सेल कर देगा। तो समझ में आ रही है बात। यहाँ पर अगर मैं आपसे पूछूं कि रमेश और कंज्यूमर में से बायर और सेलर कौन है, तो आप बता सकते हो कंज्यूमर हमारा बायर है और रमेश हमारा सेलर है। तो रमेश ने जो है गुड सेल करते समय पर उसके ऊपर टैक्स लगाया और इस टैक्स की पेमेंट किसने करी, इस टैक्स की पेमेंट जो है बायर ने करी। तो बायर की जेब से टैक्स निकला, बर्डन आया बायर के ऊपर, बायर ने जो है रमेश यानी जो सेलर है उसको टैक्स पे करा। उसके बाद जो ये रमेश है ये इस टैक्स को गवर्नमेंट के पास जमा करवा देगा। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि बायर जो है टैक्स की पेमेंट करता है और सेलर की ड्यूटी होती है कि वो बायर से टैक्स रिसीव करके गवर्नमेंट के पास जमा करवा दे। तो समझ में आ रही है आपको बात। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया। तो आप एक बार क्वेश्चन को अच्छे से देख लो, उसके बाद हम इसके सॉल्यूशन के ऊपर चलते हैं कि आखिर रमेश ने कितने में मैन्युफैक्चरर से ही रॉ मटेरियल खरीदा था और फिर उसके बाद रमेश ने फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करके कंज्यूमर को कितने में बेचा। तो इन सब कैलकुलेशन के ऊपर हम चलेंगे। एक बार आप पहले इस क्वेश्चन को ध्यान से देख लो। तो चलें आगे बढ़े। तो यहाँ पर देखो, इंडिया के अंदर जो इनडायरेक्ट टैक्स का सिस्टम था उसकी तीन स्टेजेस है। सबसे पहले है बिफोर 1986, उसके बाद है आफ्टर 1986 और फिर आता है थर्ड स्टेज आफ्टर जीएसटी। 1986 से पहले जो इंडिया के अंदर टैक्स का सिस्टम था वो सिस्टम बहुत बेकार था, उसके अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम थी, लेकिन तीन मेजर प्रॉब्लम थी। एक था हमारा डबल टैक्सेशन, दूसरी प्रॉब्लम थी हमारी टैक्स ऑन टैक्स और तीसरी प्रॉब्लम थी हमारी मल्टीपल टैक्सेशन। अगर मैं डबल टैक्सेशन की बात करूं तो इसका मतलब है कि एक ही सामान के ऊपर दो तीन बार टैक्स लगता था। नाम लिखा हुआ है डबल टैक्सेशन, लेकिन सिर्फ दो बार नहीं, एक ही सामान के ऊपर तीन चार बार टैक्स लग रहा था। तो सबसे पहली प्रॉब्लम तो यही थी। उसके बाद दूसरी प्रॉब्लम थी tax on tax. Tax on tax का मतलब होता है कि टैक्स की अमाउंट के ऊपर टैक्स लगता था। लेट सपोज आपने सौ रुपए का कोई सामान खरीदा, उसके ऊपर आपने दस रुपए का टैक्स पे करा, तो यहाँ पर सौ रुपए सामान का प्राइस है, उसके ऊपर दस रुपए की टैक्स की अमाउंट है। बिफोर 1986 क्या हो रहा था कि इस दस रुपए की टैक्स की अमाउंट के ऊपर दोबारा से टैक्स लग रहा था। अगर आपको बोला जाए कि आप सौ रुपए के ऊपर दस रुपए टैक्स पे करो और फिर उस दस रुपए के ऊपर दोबारा टैक्स पे करो तो आपको कैसा लगेगा? तो 1986 से पहले डबल टैक्सेशन तो हो ही रहा था, एक ही चीज के ऊपर एक ही सामान के ऊपर बार बार टैक्स तो लग रहा था, लेकिन साथ के साथ टैक्स की अमाउंट के ऊपर भी टैक्स लग रहा था। अभी हम डिटेल में बात करेंगे कि डबल टैक्सेशन क्या होता है और टैक्स ऑन टैक्स क्या होता है, तो उसकी आप टेंशन मत लो, बस आप प्रॉब्लम सुन लो कि 1986 से पहले कौन कौन सी प्रॉब्लम्स थी। उसके बाद तीसरी प्रॉब्लम थी हमारी मल्टीपल टैक्सेशन। अब मल्टीपल टैक्सेशन तो मैंने अभी आपको बताया कि जीएसटी आने से पहले हमारे पास बहुत सारे अलग अलग टैक्सेस थे, तो एक ही सामान के ऊपर जो है अलग अलग तरीके के टैक्सेस लग रहे थे, तो इससे जो है मल्टीपल टैक्सेशन की प्रॉब्लम भी आ रही थी। तो इंडिया के टैक्स सिस्टम के अंदर बिफोर 1986 हमारे पास ये तीन तरीके की प्रॉब्लम थी। तो फिर क्या हुआ, 1986 में जो उस समय की गवर्नमेंट थी उस गवर्नमेंट का जो है इन तीन प्रॉब्लम्स के ऊपर ध्यान गया। तो 1986 में जो है गवर्नमेंट ने इंडिया के टैक्स सिस्टम के अंदर कुछ चेंजेस करे, जिन चेंजेस की वजह से हमारे पास जो सबसे पहली प्रॉब्लम थी डबल टैक्सेशन की, वो प्रॉब्लम खत्म हो गई। पूरी तरह खत्म नहीं हुई, थोड़ी बहुत उसके बाद भी बच गई, लेकिन ज्यादातर डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम खत्म हो गई। अगर मैं 1986 की बात करूं तो ये तीन प्रॉब्लम में से एक प्रॉब्लम हमारी खत्म हो गई, डबल टैक्सेशन। अब कैसे खत्म हुई? तो 1986 के बाद जो है इंडिया के अंदर टैक्स सिस्टम में तीन अलग अलग चेंजेस हुए। सबसे पहला चेंज हुआ जिसका नाम रखा मॉडवेट। मॉडवेट का मतलब था मॉडिफाइड वैल्यू एडेड टैक्स, यानी यहाँ पर जो है टैक्स सिस्टम को मॉडिफाइड कर दिया गया। उसके बाद 2000 में आया हमारे पास सेनवेट, जिसका मतलब था सेंट्रल वैल्यू एडेड टैक्स। तो मॉडवेट के अंदर ही कुछ चेंजेस करे थे, जिसके बाद हमारे पास सेनवेट आया था। उसके बाद उसके अंदर कुछ चेंजेस करे और फिर आया हमारे पास 2004-5 में वैट। वैट का मतलब है वैल्यू एडेड टैक्स। तो ये तीनों ही सिस्टम डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम को खत्म करते थे। अब ये होते क्या थे उसकी डिटेल में हमें जाने की जरूरत नहीं है, बस आप इतना समझ लो कि 1986 के बाद इन तीनों की वजह से टैक्स सिस्टम के अंदर चेंजेस हुए और जिसके बाद जो है डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम खत्म हो गई। लेकिन अभी भी टैक्स ऑन टैक्स और मल्टीपल टैक्स की प्रॉब्लम ऐसी की ऐसी थी। तो इन दोनों प्रॉब्लम्स को खत्म करा जीएसटी ने। जब जीएसटी आया तो जीएसटी ने जो है इन तीनों प्रॉब्लम्स को खत्म कर दिया। तो समझ में आ रही है आपको बात? तो सबसे पहले हम अपने उसी रमेश वाले एग्जाम्पल को 1986 से पहले के टैक्स सिस्टम से सॉल्व करेंगे, उसके बाद उसी एग्जाम्पल को 1986 के बाद के सिस्टम से सॉल्व करेंगे और फिर जो है फाइनली उसी एग्जाम्पल को आफ्टर जीएसटी वाले सिस्टम से सॉल्व करके देखेंगे। तो चलते फटाफट शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बिफोर 1986 बात करूं कि 1986 से पहले टैक्स सिस्टम किस तरह काम करता था, तो यहाँ पर हम सबसे पहले ये पता लगाएंगे कि आखिर रमेश ने मैन्युफैक्चरर से रॉ मटेरियल कितने में परचेस करा था। तो रॉ मटेरियल का सेल प्राइस था 20 लाख, उसके ऊपर 10% की एक्साइज ड्यूटी लगी थी। मैन्युफैक्चरर ने जब रमेश को रॉ मटेरियल सेल करा था तो सेल करते टाइम पर 10% की एक्साइज ड्यूटी लगाई थी, तो 20 लाख का 10% हो गया 2 लाख, तो 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी आ गई। उसके बाद अगर हम इसका टोटल करेंगे तो आ जाएगा 22 लाख। और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि वैट जो है हमेशा गुड्स के सेल प्राइस और एक्साइज ड्यूटी के टोटल पे लगता है। तो यहाँ पर जो 10% वैट लगेगा वो 20 लाख पे नहीं लगेगा बल्कि 22 लाख पे लगेगा, रॉ मटेरियल के sale price plus excise duty के टोटल पे। तो यहाँ पर 22 लाख के ऊपर 10% का वैट लगेगा जो कि आएगा 2,20,000। उसके बाद इसको ऐड करके हमारी परचेज वैल्यू आएगी 24,20,000। तो ये रमेश के लिए परचेज वैल्यू आ गई, ये वो प्राइस आ गया जिस प्राइस पे मैन्युफैक्चरर ने रमेश को रॉ मटेरियल सेल करा था। तो रमेश ने मैन्युफैक्चरर को 24,20,000 रुपए दे दिए और इस 24,20,000 के अंदर 10% की एक्साइज ड्यूटी भी आ गई और 10% का वैट भी आ गया। यहाँ पर आप देख सकते हो इस 24,20,000 के अंदर 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी भी आ गई और 2,20,000 का वैट भी आ गया। उसके बाद जो है मैन्युफैक्चरर इस 24,20,000 में से 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी और 2,20,000 का वैट गवर्नमेंट के पास जमा करवा देगा। तो गवर्नमेंट को इस 20 लाख के ऊपर एक्साइज ड्यूटी और वैट मिल गया। गवर्नमेंट ने इस 20 लाख के रॉ मटेरियल के ऊपर टैक्स लगा लिया। अब यहाँ पर सवाल ये आता है कि ये टैक्स का पैसा किसकी जेब से निकला, तो हम बता सकते हैं कि ये टैक्स का पैसा जो है रमेश की जेब से निकला, यानी बायर की जेब से निकला। तो टैक्स का बर्डन पड़ा रमेश के ऊपर। तो रमेश कहता है मेरे लिए तो रॉ मटेरियल की कॉस्ट 24,20,000 है। तो यहाँ पर रमेश के लिए रॉ मटेरियल की परचेज वैल्यू है 24,20,000। उसके बाद उसने उसके ऊपर 10 लाख का प्रोसेसिंग चार्ज लगाया। इसका टोटल करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास 34,20,000। रमेश ने इस रॉ मटेरियल को प्रोसेस करके फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दिया और इस फाइनल प्रोडक्ट की कॉस्ट रमेश के लिए पड़ रही है 34,20,000। उसके बाद रमेश इसमें अपना 4 लाख का प्रॉफिट ऐड कर रहा है। तो प्रॉफिट ऐड करने के बाद जो प्रोडक्ट का सेल प्राइस आया वो आया 38,20,000। आप इसको सेल प्राइस भी बोल सकते हो या फिर ट्रांजैक्शन वैल्यू भी बोल सकते हो। ट्रांजैक्शन वैल्यू का मतलब वो वैल्यू जिस वैल्यू पर ट्रांजैक्शन होगी। तो यहाँ पर 38,20,000 रुपये ट्रांजैक्शन वैल्यू आ गई, यानी सेल प्राइस आ गया।
अब यहाँ पर गवर्नमेंट ने रमेश को भी बोला हुआ है कि जब भी तुम फाइनल प्रोडक्ट सेल करोगे तो उस टाइम पर फाइनल प्रोडक्ट के ऊपर टेन परसेंट की एक्साइज ड्यूटी और टेन परसेंट का वैट लगाओगे। क्वेश्चन आप देख सकते हो, प्रोसेसिंग चार्ज दस लाख का लगा था, उसके बाद प्रॉफिट चार लाख का ऐड करा था, और फिर गवर्नमेंट ने रमेश को भी बोला था कि तुम जो है कंज्यूमर को जब गुड सेल करोगे तो उस सेल के ऊपर टेन परसेंट की एक्साइज ड्यूटी और टेन परसेंट का वैट चार्ज करना। तो यहाँ पर रमेश जो है अपने प्रोडक्ट के सेल प्राइस के ऊपर, सेल प्राइस कितना है अड़तीस लाख बीस हजार, इसके ऊपर टेन परसेंट की एक्साइज ड्यूटी चार्ज करेगा जो कि आएगी three lakh eighty two thousand. अड़तीस लाख बीस हजार का टेन परसेंट कराए, उसके बाद इसको टोटल करेंगे तो आएगा forty two lakh two thousand. मैंने आपको अभी बताया कि वैट जो है हमेशा sale value plus excise duty के टोटल पे चार्ज करा जाता है। तो यहाँ पर आप टेन परसेंट का वैट लगाएंगे जो कि आएगा चार लाख बीस हजार दो सौ। उसके बाद आप इसको ऐड करोगे तो आएगा हमारे पास forty six lakh twenty two thousand two hundred. यह हमारे प्रोडक्ट का फाइनल प्राइस आ गया, यानी जो प्राइस कंज्यूमर पे करेगा रमेश को। तो कंज्यूमर को सामान कितने में मिला, छियालीस लाख बाईस हजार दो सौ में। अब यहाँ पर अगर मैं आपसे पूछूं कि ये एक्साइज ड्यूटी का टैक्स और ये वैट का टैक्स किसकी जेब से निकला, तो आप बता सकते हो कि ये एक्साइज ड्यूटी और वैट का टैक्स जो है कंज्यूमर की जेब से निकला। ये three lakh eighty two thousand consumer ने पे करा और ये चार लाख बीस हजार दो सौ भी कंज्यूमर ने पे करा। ये दोनों टैक्स कंज्यूमर की जेब से निकले, कंज्यूमर ने जो है रमेश को दिए और फिर रमेश ने जो है इस एक्साइज ड्यूटी और वैट को गवर्नमेंट के पास जमा करवा दिया। अब मैं आपसे एक और सवाल पूछता हूँ कि ये बताओ, रॉ मटेरियल परचेज करते समय रमेश ने जो टैक्स पे करा था वो टैक्स भी फाइनली किसकी जेब से निकला, उस टैक्स का बर्डन भी फाइनली किसके ऊपर पड़ा। पहले तो वो टैक्स रमेश ने जमा करा था, रमेश ने मैन्युफैक्चरर को टैक्स पे करा था, लेकिन उसके बाद रमेश ने जो है उस टैक्स का बर्डन कंज्यूमर के ऊपर डाल दिया। रमेश ने जो है अपने रॉ मटेरियल की कॉस्ट का पार्ट बना दिया उस एक्साइज ड्यूटी और वैट को। यहाँ पर देखो परचेज वैल्यू थी चौबीस लाख बीस हजार, जिसके अंदर दो लाख की एक्साइज ड्यूटी और दो लाख बीस हजार का वैट भी इंक्लूड है। तो रमेश के लिए ये रॉ मटेरियल की कॉस्ट हो गई। उसके बाद उसने इसके ऊपर प्रोसेसिंग चार्ज लगाया, इसके ऊपर अपना प्रॉफिट ऐड करा, फिर इसी के ऊपर एक्साइज ड्यूटी और वैट चार्ज करा। तो फाइनली हम बोल सकते हैं कि ये जो सेल करते समय टैक्स लगाया गया, ये पैसा भी कंज्यूमर की जेब से निकला और जो रॉ मटेरियल परचेज करते समय टैक्स लगा था वो टैक्स भी कंज्यूमर की जेब से ही निकला। तो अल्टीमेटली सारा टैक्स का बर्डन कंज्यूमर के ऊपर ही शिफ्ट हो गया। इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर यही होता है कि जो भी पर्सन गुड्स को या सर्विसेज को कंज्यूम करता है उसी पर्सन के ऊपर अल्टीमेटली सारा का सारा टैक्स का बर्डन पड़ता है। और यहाँ पर ये 1986 से पहले का सिस्टम है। इस सिस्टम के अंदर बहुत सारी गलतियां हैं। इस पूरी की पूरी कैलकुलेशन के अंदर डबल टैक्सेशन भी आ रहा है, इसके अंदर टैक्स ऑन टैक्स भी आ रहा है और मल्टीपल टैक्सेस तो आपको दिखाई दे ही रहे हैं कि एक ही सामान के ऊपर एक्साइज ड्यूटी भी चार्ज हो रही है और उसी सामान के ऊपर वैट भी चार्ज हो रहा है। तो मल्टीपल टैक्सेशन की प्रॉब्लम तो जीएसटी आने से पहले तक रही थी, लेकिन इसके ऊपर तो डबल टैक्सेशन और टैक्स ऑन टैक्स भी हो रहा है। कैसे हो रहा है वो मैं आपको अभी बताता हूँ।
पहले आपको यहाँ पर यह समझना होगा कि जो टैक्स का बर्डन होता है वो अल्टीमेटली कंज्यूमर के ऊपर ही जाता है। तो इसीलिए जो है गवर्नमेंट कंज्यूमर को लेकर टैक्स का सिस्टम बनाती है। गवर्नमेंट हमेशा ये ध्यान रखती है कि कंज्यूमर के ऊपर कहीं डबल टैक्सेशन ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो कि कंज्यूमर को एक ही गुड्स के ऊपर दो बार टैक्स पे करना पड़ जाए, क्योंकि अगर डबल टैक्सेशन भी लगेगा तो भी कंज्यूमर की जेब से जाएगा, अगर टैक्स ऑन टैक्स होगा, टैक्स के ऊपर टैक्स लगेगा तो वो पैसा भी कंज्यूमर की जेब से जाएगा। तो यही प्रॉब्लम यहाँ पर इस सिस्टम के अंदर आ रही थी। इस सिस्टम के अंदर कंज्यूमर जो है दो दो बार टैक्स दे रहा था, एक ही सामान के ऊपर दो दो बार टैक्स लग रहा था। इसीलिए यहाँ पर क्या बोला हुआ है कि जो हमारा रॉ मटेरियल है, अभी मैं आपको बताऊंगा कि रॉ मटेरियल के ऊपर दो बार टैक्स लग रहा था और साथ के साथ टैक्स ऑन टैक्स भी हो रहा था। इसको हम बोलते हैं कास्केडिंग इफेक्ट। तो सबसे पहले देखते हैं कि डबल टैक्सेशन कहाँ पर हो रहा था। तो यहाँ पर जो है रमेश ने सबसे पहले गुड्स को परचेज करा है, उसके बाद रमेश ने गुड्स को सेल करा है। तो एक बार आप पहले इसको देख लो, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा कि इस सिस्टम में प्रॉब्लम क्या है। एक बार आप इसको भी देख लो कि कहाँ कहाँ पर कितने अमाउंट पे टैक्स लग रहा है। तो आप समझते हैं कि डबल टैक्सेशन कैसे हो रहा था। तो एक्साइज ड्यूटी और वैट मैंने दोनों को अलग अलग कर दिया। सबसे पहले एक्साइज ड्यूटी की बात करते हैं। तो यहाँ पर बात हो रही है परचेज की, कि रमेश ने रॉ मटेरियल को परचेज करा था और उस टाइम पर भी गवर्नमेंट ने टैक्स दिया था। तो डबल टैक्सेशन क्या होता है पहले ध्यान से सुन लो। डबल टैक्सेशन तब कहा जाता है जब एक ही अमाउंट के ऊपर दो बार टैक्स लग रहा हो। अगर आपको ये लाइन समझ में आ गई तो आपको डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम आराम से दिखाई दे जाएगी। यहाँ पर जो है रमेश ने 20 लाख का रॉ मटेरियल परचेस करा था, तो उसके ऊपर एक बार गवर्नमेंट ने एक्साइज ड्यूटी मांग ली, 20 लाख का 10% हो गया 2 लाख, तो 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी हो गई। उसके बाद वैट की अगर हम बात करें तो परचेस करते टाइम पर वैट भी लगा था। वैट कितने पे लगा था? वैट लगा था 22 लाख के ऊपर। यहाँ पर 22 लाख के ऊपर वैट लगा था 10% का, जो कि आया था 2,20,000। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इस 22 लाख के अंदर कौन कौन सी अमाउंट इंक्लूड है, तो आप बता सकते हो इस 22 लाख के अंदर एक तो 20 लाख की अमाउंट इंक्लूड है और साथ के साथ 2 लाख की अमाउंट इंक्लूड है। 20 लाख का तो हमारा रॉ मटेरियल का सेल प्राइस हो गया और 2 लाख का था हमारी यहाँ पर एक्साइज ड्यूटी। ये जो एक्साइज ड्यूटी का अमाउंट था, यही अमाउंट जो है हमने 20 लाख के अंदर ऐड कर दिया था। उसके बाद जो टोटल आया था 22 लाख, उसके ऊपर हमने 10% का वैट चार्ज करा था। तो इस 22 लाख के अंदर 20 लाख का रॉ मटेरियल है और 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी है। तो 22 लाख पर 10% का टैक्स लगने का मतलब है कि 20 लाख के ऊपर 10% का टैक्स लगना और 2 लाख के ऊपर 10% का टैक्स लगना। 20 लाख पर 10% का टैक्स मतलब हो गया 2 लाख और 2 लाख पर 10% का टैक्स हो गया 20,000, तो तब भी आ गया 2,20,000। तो यहाँ पर हमें यह समझना है कि इस 22 लाख के अंदर 20 लाख और 2 लाख दोनों इंक्लूड है। तो 20 लाख के ऊपर एक्साइज ड्यूटी चार्ज हो चुकी है और इस 20 लाख के ऊपर वैट भी चार्ज हो चुका है। तो एक बार एक्साइज ड्यूटी चार्ज हुई, एक बार वैट चार्ज हुआ, तो यहाँ तक तो बात बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। ये दोनों अलग अलग टैक्स हैं, तो एक्साइज ड्यूटी अलग से चार्ज होगी और वैट अलग से चार्ज होगा। लेकिन अभी आप यहाँ पर देखो, ये जो 2 लाख की अमाउंट है, ये 2 लाख की अमाउंट हमारा कोई रॉ मटेरियल का प्राइस नहीं है, बल्कि ये एक टैक्स की अमाउंट है। ये 2 लाख जो है हमारी एक्साइज ड्यूटी है। एक्साइज ड्यूटी और वैट दोनों के दोनों हमारा टैक्स होता है। तो यहाँ पर जो है ये एक टैक्स की अमाउंट है जिसके ऊपर दोबारा से टैक्स लग रहा है। एक्साइज ड्यूटी की टैक्स की अमाउंट के ऊपर हमारा वैट चार्ज हो रहा है।
एक टैक्स के ऊपर दूसरा टैक्स लग रहा है, तो इसमें बोलेंगे हम टैक्स ऑन टैक्स। तो ये एक हमारी पहली प्रॉब्लम हो गई जो हमें परचेज की अमाउंट में ही दिख गई। तो ये आपको समझ में आ गया। अब अगर मैं सेल के टैक्स की बात करूं तो यहाँ पर देखो, जब गुड्स को सेल करा गया था तो उस टाइम पर टैक्स लगाया गया था अड़तीस लाख बीस हजार के ऊपर। अड़तीस लाख बीस हजार हमारी ट्रांजैक्शन वैल्यू आई थी, जिसके ऊपर टेन परसेंट की एक्साइज ड्यूटी लगाई गई थी। तो एक्साइज ड्यूटी की अमाउंट आई थी three lakh eighty two thousand. तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि अड़तीस लाख बीस हजार के अंदर कौन कौन सी अमाउंट इंक्लूड है, या हम ये भी बोल सकते हैं अड़तीस लाख बीस हजार के अंदर ऐसी कौन कौन सी अमाउंट है जिसके ऊपर टेन परसेंट की एक्साइज ड्यूटी चार्ज करी गई है। तो देखो अड़तीस लाख बीस हजार के अंदर सबसे पहले तो बीस लाख का रॉ मटेरियल का सेल प्राइस आ गया। ये जो बीस लाख का रॉ मटेरियल का सेल प्राइस था ये इस अड़तीस लाख बीस हजार के अंदर इंक्लूड है। उसके बाद इसके अंदर दो लाख की एक्साइज ड्यूटी भी इंक्लूड है। ये जो दो लाख की एक्साइज ड्यूटी थी ये भी इस अड़तीस लाख बीस हजार के अंदर इंक्लूड है। उसके बाद इसके अंदर दो लाख बीस हजार का वैट भी इंक्लूड है। परचेज करते टाइम पर जो दो लाख बीस हजार का वैट पे करा था वो भी इसके अंदर इंक्लूड है। तो ये दोनों तो हमारे हो गए टैक्स, ये दो लाख और दो लाख बीस हजार दोनों हमारे टैक्स की अमाउंट है। उसके बाद इसके अंदर जो है दस लाख का प्रोसेसिंग चार्ज भी इंक्लूड है और चार लाख का प्रॉफिट भी इंक्लूड है। तो टोटल ये सारी अमाउंट हो गई जो हमारी इस अड़तीस लाख बीस हजार के अंदर इंक्लूड है। तो हम चाहे तो ये बोल सकते हैं कि अड़तीस लाख बीस हजार के ऊपर टेन परसेंट का टैक्स लगा, या फिर हम चाहे तो ये भी बोल सकते हैं कि बीस लाख के ऊपर टेन परसेंट का टैक्स लगा, फिर दो लाख के ऊपर टेन परसेंट का टैक्स लगा, फिर दो लाख बीस हजार पर टेन परसेंट का टैक्स लगा, फिर दस लाख पर टेन परसेंट का टैक्स लगा और फिर चार लाख के ऊपर टेन परसेंट का टैक्स लगा। तो अगर आप ऐसे भी निकालोगे तो भी आपका three lakh eighty two thousand ही आएगा। अगर आप इसका टोटल करोगे तो वही आएगा। तो अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि कहाँ कहाँ पर डबल टैक्सेशन हो रहा है और कहाँ कहाँ पर टैक्स ऑन टैक्स हो रहा है। तो देखो सबसे पहले तो हमें ये बीस लाख दिखाई दे रहा है, ये बीस लाख के ऊपर टेन परसेंट की एक्साइज ड्यूटी चार्ज करी है। तो ये तो हमारा साफ साफ डबल टैक्सेशन का मामला है। इस बीस लाख के ऊपर परचेज करते टाइम पर भी एक्साइज ड्यूटी चार्ज करी थी और सेल करते टाइम पर भी एक्साइज ड्यूटी चार्ज हो रही है। मैंने आपको अभी बताया कि किसी भी अमाउंट को हम डबल टैक्सेशन तब बोलते हैं जब एक ही अमाउंट के ऊपर दो बार टैक्स लग रहा हो। तो यहाँ पर बीस लाख के ऊपर एक बार परचेज करते टाइम पर एक्साइज ड्यूटी लगी थी और उसके बाद इसी बीस लाख के ऊपर दूसरी बार सेल करते समय पर एक्साइज ड्यूटी लग रही है। तो ये तो गलत बात है। इस बीस लाख के ऊपर गवर्नमेंट एक बार एक्साइज ड्यूटी ले चुकी है, उसके बाद गवर्नमेंट दोबारा से इस बीस लाख के ऊपर एक्साइज ड्यूटी कैसे मांग सकती है? तो ये साफ साफ डबल टैक्सेशन का मामला है। उसके बाद अगर मैं बात करूं दो लाख, ये दो लाख हमारे एक्साइज ड्यूटी की अमाउंट है। परचेस करते टाइम पर जो एक्साइज ड्यूटी पे करी थी उस एक्साइज ड्यूटी के ऊपर यहाँ पर गवर्नमेंट दोबारा से एक्साइज ड्यूटी चार्ज कर रही है, यानी एक्साइज ड्यूटी की अमाउंट के ऊपर दोबारा से एक्साइज ड्यूटी चार्ज हो रही है। ये साफ साफ टैक्स ऑन टैक्स का केस है, टैक्स के अमाउंट के ऊपर दोबारा से टैक्स लग रहा है। उसके बाद ये दो लाख बीस हजार भी हमारा वैट का अमाउंट है, यानी ये भी हमारे टैक्स का अमाउंट है। परचेज करते टाइम पे दो लाख बीस हजार का टैक्स दिया था, जिसके ऊपर सेल करते टाइम पे एक्साइज ड्यूटी चार्ज हो रही है। तो ये भी टैक्स ऑन टैक्स का केस है जहां पर टैक्स के ऊपर टैक्स लगाया जा रहा है। तो पहला बीस लाख हो गया डबल टैक्सेशन, उसके बाद ये दोनों हो गए टैक्स ऑन टैक्स। उसके बाद अगर मैं दस लाख की बात करूं तो इस दस लाख के अमाउंट के ऊपर तो पहली बार टैक्स लग रहा है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, इसके ऊपर पहली बार एक्साइज ड्यूटी चार्ज हो रही है। उसके बाद अगर चार लाख की बात करें तो इस चार लाख के ऊपर भी पहली बार एक्साइज ड्यूटी चार्ज हो रही है। ये दस लाख और चार लाख की अमाउंट तो परचेज करते टाइम पर नहीं थी, ये तो अभी आई है ना सेल करते टाइम पर।
10 लाख का प्रोसेसिंग चार्ज और 4 लाख का प्रॉफिट, ये तो अभी आया है, तो इसके ऊपर तो पहली बार एक्साइज ड्यूटी लग रही है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो प्रॉब्लम कहाँ कहाँ पर है, 20 लाख का डबल टैक्सेशन और 2 लाख और 2 लाख बीस हजार का टैक्स ऑन टैक्स। तो समझ में आ गया। तो ये हो गई हमारी एक्साइज ड्यूटी की बात। अब अगर मैं सेल करते टाइम पर जो वैट लगाया है उसकी बात करूं तो यहाँ पर आप वैट को भी देख सकते हो। वैट लगाया था हमने ट्रांजैक्शन वैल्यू और एक्साइज ड्यूटी के टोटल पे। टोटल आया था हमारे पास बयालीस लाख दो हजार। इस बयालीस लाख दो हजार के ऊपर हमने टेन परसेंट का वैट लगाया था। कितना वैट आया था हमारा, चार लाख बीस हजार दो सौ। अब फिर हम वही काम करेंगे, हम जो है इस बयालीस लाख दो हजार को खोल के देखेंगे कि आखिर इसके अंदर कौन कौन सी अमाउंट है और किस किस अमाउंट के ऊपर वैट चार्ज हो रहा है। तो बयालीस लाख बीस हजार के अंदर सबसे पहले तो ये बीस लाख की अमाउंट आ गई, उसके बाद इसके अंदर दो लाख की एक्साइज ड्यूटी आ गई। ये कौन सी एक्साइज ड्यूटी है, ये यही एक्साइज ड्यूटी है जो परचेज करते टाइम पे पे करी थी। उसके बाद इसके अंदर दो लाख बीस हजार का वैट आ गया, ये दो लाख बीस हजार का वही वैट है जो परचेज करते टाइम पर पे करा था। तो यहाँ पर जो चीजें थी वही सारी चीजें यहाँ पर आ जाएंगी, सेम आएगा यहाँ पर, कोई नई बात तो नहीं है, सब कुछ सेम है। दस लाख के प्रोसेसिंग चार्ज भी हो गया और चार लाख का प्रॉफिट भी हो गया, तो ये सारी बातें सेम है। बस एक नई चीज यहाँ पर आ जाएगी जो कि है three lakh eighty two thousand. ये three lakh eighty two thousand हमारा एक्साइज ड्यूटी का अमाउंट है। यहाँ पर जो सेल करते टाइम पे हमने एक्साइज ड्यूटी चार्ज करी थी ना, उस एक्साइज ड्यूटी को हमने अपनी ट्रांजैक्शन वैल्यू के अंदर ऐड कर दिया था और फिर उस एक्साइज ड्यूटी और ट्रांजैक्शन वैल्यू के टोटल के ऊपर हमने वैट चार्ज करा था। तो ये जो थ्री लाख एटी टू थाउजेंड है ये हमारी एक टैक्स की अमाउंट है जिसके ऊपर टेन परसेंट का वैट लग रहा है। तो ये साफ साफ टैक्स ऑन टैक्स का केस है, एक टैक्स अमाउंट के ऊपर दूसरा टैक्स लग रहा है। और बाकी ये जो दो लाख और दो लाख बीस हजार है इसके ऊपर भी टैक्स ऑन टैक्स लग रहा है, ये सेम इस वाले की तरह है। और ये जो बीस लाख है इसके ऊपर तो डबल टैक्सेशन साफ साफ बोल सकते हैं। इस बीस लाख के ऊपर पहले ही परचेस करते टाइम पे वैट लग चुका था। यहाँ पर देखो बीस लाख के ऊपर पहले ही वैट लग चुका है, बीस लाख पे हम दो लाख का वैट पे कर चुके हैं। उसके बाद इस बीस लाख के ऊपर दोबारा से सेल करते टाइम पर भी वैट लग रहा है। तो ये जो दो लाख का वैट है ये साफ साफ डबल टैक्सेशन है। और फिर ये जो दो अमाउंट है बीस हजार और बाईस हजार, ये हमारी टैक्स ऑन टैक्स है। और बाकी दस लाख और चार लाख के ऊपर तो पहली बार वैट लग रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दस लाख और चार लाख के ऊपर पहले एक्साइज ड्यूटी लगी, उसके बाद पहली बार इनके ऊपर वैट लग रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एक ही अमाउंट के ऊपर एक बार एक्साइज ड्यूटी और एक बार वैट तो लगेगा ही लगेगा। तो दिक्कत कहाँ कहाँ पर है, इस three lakh eighty two thousand के टैक्स ऑन टैक्स के ऊपर और इस बीस लाख के डबल टैक्सेशन के ऊपर और इस दो लाख और दो लाख बीस हजार के टैक्स ऑन टैक्स के ऊपर। तो ये तीन जगह हमें प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हम बोल सकते हैं कि 1986 से पहले का टैक्स सिस्टम बिल्कुल बेकार सिस्टम था। फाइनली सारा का सारा टैक्स का बर्डन तो कंज्यूमर के ऊपर ही आता है। तो कंज्यूमर को इस सिस्टम के अंदर एक ही अमाउंट के ऊपर दो बार टैक्स पे करना पड़ रहा था और साथ के साथ टैक्स के अमाउंट के ऊपर बार बार टैक्स भी लग रहा था। तो समझ में आ गई बात। तो ये तो हो गई 1986 से पहले की सिस्टम की बात। अब बात करते हैं 1986 के बाद के सिस्टम की बात कि आखिर 1986 के बाद जो सिस्टम आया उसके अंदर इनमें से कौन सी प्रॉब्लम खत्म हुई।
तो अगर मैं आफ्टर 1986 बात करूं तो अब हम फटाफट देखेंगे, क्योंकि हमें प्रॉब्लम तो समझ में आ गई कि आखिर कौन सी तीन प्रॉब्लम है और कहाँ कहाँ पर प्रॉब्लम है। तो अब हम फटाफट इस एग्जाम्पल को कंप्लीट करते हैं और आगे बढ़ते हैं, क्योंकि पहले ही हम इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा चुके हैं। तो 1986 के बाद के अगर सिस्टम की बात करूं तो यहाँ पर सबसे पहले तो रमेश ये देखेगा कि आखिर उसको रॉ मटेरियल कितने में मिला, उसके लिए रॉ मटेरियल की कॉस्ट कितनी है। तो सबसे पहले रॉ मटेरियल का प्राइस था 20 लाख, फिर उसके ऊपर 10% की एक्साइज ड्यूटी लगी, तो इसका टोटल करेंगे 22 लाख आ जाएगा। फिर यहाँ पर 22 लाख के ऊपर हम 10% का वैट लगाएंगे जो कि आएगा हमारा 2,20,000। फिर इसको ऐड करेंगे तो परचेस वैल्यू आ गई 24,20,000। तो ये तो वही बात हो गई जो 1986 के पहले के सिस्टम के अंदर थी। रमेश ने जो है 24,20,000 रुपये मैन्युफैक्चरर को पे करे और मैन्युफैक्चरर ने जो है रमेश को रॉ मटेरियल सप्लाई करा। तो यहाँ पर भी मैन्युफैक्चरर जो है इस 24,20,000 में से 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी और 2,20,000 का वैट गवर्नमेंट के पास जमा करवा देगा। गवर्नमेंट को तो 20 लाख के ऊपर टैक्स मिल गया। अब इस नए सिस्टम के अंदर, इस 1986 के बाद के सिस्टम के अंदर गवर्नमेंट जो है रमेश के पास आती है और आकर बोलती है कि तुमने परचेस करते टाइम पे 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी पे करी थी और 2,20,000 का वैट पे करा था। तो रमेश कहता है हाँ मैंने पे करा था। तो यहाँ पर गवर्नमेंट रमेश को कह रही है कि एक काम करो कि तुमने जो ये एक्साइज ड्यूटी और वैट पे करा था ना, तुम इसको भूल जाओ। तो रमेश कहता है ऐसे कैसे भूल जाऊँ, मेरी जेब से पैसा निकला है तो मैं अपने पैसों को ऐसे कैसे भूल जाऊँ। तो गवर्नमेंट कहती है कि हम टेम्परेरी भूलने की बात कर रहे हैं, परमानेंट भूलने की बात नहीं कर रहे। एक काम करो, तुम जो है अपने इस 2 लाख को और 2,20,000 को कहीं पे साइड में नोट करके लिख लो कि मैंने जो है परचेस करते समय पर इतना टैक्स पे करा था। तुम इस परचेस वाली एक्साइज ड्यूटी और वैट को अपने रॉ मटेरियल की कॉस्ट का पार्ट मत बनाओ। तुम ये मत बोलो कि मेरी रॉ मटेरियल की कॉस्ट 24,20,000 है, बल्कि ये बोलो कि मेरे लिए रॉ मटेरियल की कॉस्ट सिर्फ 20 लाख है। यहाँ पर जो तुमने 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी और 2,20,000 का वैट पे करा था, इसको तुम कहीं पे साइड में नोट करके लिख लो। तो रमेश बोलता ठीक है, मैं जो है इसको साइड में नोट करके लिख लेता हूँ। तो रमेश ने जो है एक साइड में लिख लिया कि मैंने जो है 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी पे करी है और 2,20,000 का वैट पे करा है। अब यहाँ पर गवर्नमेंट रमेश से कह रही है कि हम तुम्हें ये पैसा वापस दिलवा देंगे, ये जो तुमने परचेज करते टाइम पे एक्साइज ड्यूटी और वैट पे करा था ये हम तुम्हें वापस दिलवा देंगे, तो इसकी टेंशन तो तुम लो ही मत। अभी तुम मान के चलो कि तुम्हें जो है 20 लाख का रॉ मटेरियल मिला है, यानी तुम्हारे लिए रॉ मटेरियल की कॉस्ट 20 लाख है। तो रमेश बोलता है ठीक है। तो रमेश ने यहाँ पर रॉ मटेरियल की कॉस्ट को मान लिया 20 लाख। उसके बाद 10 लाख का रमेश ने प्रोसेसिंग चार्ज लगाया, फिर इसको टोटल करा तो कॉस्ट आई 30 लाख, फिर इसके अंदर प्रॉफिट ऐड करा 4 लाख का, तो ट्रांजैक्शन वैल्यू आएगी हमारे पास 34 लाख। उसके बाद रमेश जो है इसके ऊपर 10% की एक्साइज ड्यूटी चार्ज करेगा जो कि आएगी 3,40,000। फिर जो है इसको टोटल करा जाएगा, फिर उस टोटल के ऊपर 10% का वैट लगाया जाएगा, फिर आएगी प्रोडक्ट की फाइनल अमाउंट, प्रोडक्ट का फाइनल प्राइस जो कंज्यूमर पे करेगा। तो कंज्यूमर की जेब से निकला 41,14,000। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो रमेश ने जो है रॉ मटेरियल के अंदर 2,20,000 की एक्साइज ड्यूटी और 2 लाख के वैट को ऐड नहीं करा। इसका मतलब साफ है कि यहाँ पर जो है कंज्यूमर के लिए ये सामान सस्ता हो गया। जो टैक्स रमेश ने परचेज करते टाइम पे पे करा था उस टैक्स को रमेश ने अपने रॉ मटेरियल की कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाया, तो ऑटोमेटिकली कंज्यूमर के लिए सामान सस्ता हो गया, क्योंकि रॉ मटेरियल की कॉस्ट 20 लाख हुई, उसके बाद इसी के ऊपर आगे काम होता गया और कंज्यूमर को जो है सिर्फ एक बार सेल करते टाइम पर टैक्स पे करना पड़ा। जो 3,40,000 का एक्साइज ड्यूटी और 3,74,000 का वैट था, कंज्यूमर ने सिर्फ इस टैक्स की पेमेंट करी। इससे पहले जो परचेज करते टाइम पर टैक्स लगा था उसकी पेमेंट कंज्यूमर ने नहीं करी। तो कंज्यूमर के लिए तो यहाँ पर डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम खत्म हो गई। तो इस सिस्टम से कंज्यूमर का काम तो हो गया, लेकिन रमेश गवर्नमेंट के पास जाता है और गवर्नमेंट से बोलता है कि मेरा पैसा वापस कब करोगे, मैंने तो कंज्यूमर को सस्ते में सामान दे दिया, लेकिन मैंने जो टैक्स पे करा था परचेज करते टाइम पे वो टैक्स मुझे कब वापस मिलेगा। तो गवर्नमेंट कहती है रुक जाओ, अभी तुम्हें वापस दिलवाते हैं। सबसे पहले तुम हमें ये बताओ, गवर्नमेंट यहाँ पर रमेश से पूछ रही है कि तुमने कंज्यूमर को कितने में सामान बेचा। तो रमेश ने बोला कि मैंने कंज्यूमर को 41,14,000 में सामान बेचा और इसके अंदर जो है मैंने कंज्यूमर से 3,74,000 का वैट भी ले लिया और 3,40,000 की एक्साइज ड्यूटी भी ले ली। तो गवर्नमेंट कहती है इसका मतलब है कि तुमने हमें 3,40,000 की एक्साइज ड्यूटी जमा करनी है और 3,74,000 का वैट जमा करना है। ये जो टैक्स रमेश ने कंज्यूमर से लिया है, इस टैक्स को रमेश अपनी जेब में तो रख नहीं सकता, इस एक्साइज ड्यूटी और वैट को रमेश को गवर्नमेंट के पास जमा करवाना है। तो रमेश गवर्नमेंट से कहता है कि ठीक है, मैं 3,40,000 और 3,74,000 तुम्हारे पास जमा करवा दूंगा, लेकिन पहले मेरा परचेज वाले टैक्स तो वापस करो। तो गवर्नमेंट कहती है वो हम तुम्हें वापस नहीं करने वाले, तुम एक काम करो, जो पैसा तुम्हें हमें देना है उसी में से तुम अपने परचेज वाले टैक्स को लेस कर लो। गवर्नमेंट कभी किसी का पैसा वापस नहीं करती। हाँ, लेकिन सेल करते टाइम पे जो रमेश ने टैक्स पे करना है उसमें से रमेश जो है अपने परचेज वाले टैक्स को लेस कर सकता है। अगर हम परचेज की बात करें तो यहाँ पर देखो, जब रमेश ने मैन्युफैक्चरर से रॉ मटेरियल परचेज करा था तो उस टाइम पर रमेश ने 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी पे करी थी और 2,20,000 का वैट पे करा था, और इस अमाउंट को रमेश ने साइड में लिख लिया था कि मुझे गवर्नमेंट ये पैसा वापस करेगी। उसके बाद रमेश ने जो है सेल करते टाइम पर कंज्यूमर से 3,40,000 की एक्साइज ड्यूटी रिसीव करी थी और 3,74,000 का वैट रिसीव करा था। अब रमेश ने जो है गवर्नमेंट को ये टैक्स जमा करवाना है, तो गवर्नमेंट रमेश से कह रही है कि तुम जो है इस सेल वाले टैक्स में से अपना परचेज वाला टैक्स माइनस कर लो। तुम हमें 3,40,000 की एक्साइज ड्यूटी जमा करवाने वाले थे, तो अब एक काम करो, तुम जो है इस 3,40,000 में से 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी माइनस कर लो और बैलेंस जो 1,40,000 आएगा वो तुम हमें दे देना। उसके बाद सेम काम करो तुम वैट के अंदर, 3,74,000 का वैट जो है रमेश ने जमा करना है, तो रमेश जो है इसमें से परचेज वाला वैट लेस कर लेगा जो कि है 2,20,000 और बैलेंस 1,54,000, 1,54,000 का वैट गवर्नमेंट के पास जमा करवा देगा। तो अब यहाँ पर एक बात और देखो, परचेज करते टाइम पर जो टैक्स पे करा जाता है उसको बोलते हैं हम इनपुट टैक्स, और सेल करते टाइम पर जो टैक्स रिसीव करा जाता है उसको बोलते हैं आउटपुट टैक्स। तो हम जो है आउटपुट टैक्स में से इनपुट टैक्स माइनस करते हैं, उसके बाद जो बैलेंस आता है वो रमेश के लिए नेट टैक्स लाइबिलिटी बनेगा, यानी उतना पैसा जो है रमेश को गवर्नमेंट के पास जमा करवाना होगा। यहाँ पर अगर हम देखें Payment of taxes by Ramesh to government. आखिर रमेश को गवर्नमेंट के पास कितना टैक्स जमा करवाना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले एक्साइज ड्यूटी की बात करते हैं। तो आउटपुट टैक्स वो है जो सेल के ऊपर लिया गया था, जो कि है 3,40,000। इसमें से जो गवर्नमेंट कह रही है कि अपना परचेज वाला टैक्स लेस कर लो, तो 2 लाख का टैक्स लेस कर लिया। उसके बाद जो बैलेंस आया नेट एक्साइज ड्यूटी आई 1,40,000। रमेश जो है 1,40,000 की एक्साइज ड्यूटी गवर्नमेंट के पास जमा करवाएगा। उसके बाद अगर मैं वैट की बात करूं तो आउटपुट वैट था हमारा 3,74,000, जिसमें से इनपुट टैक्स क्रेडिट यानी जो परचेज वाला टैक्स था, जो टैक्स हमें वापस मिल जाता है, जो टैक्स को हम माइनस कर पाते हैं उसको बोलते हैं हम इनपुट टैक्स क्रेडिट। तो परचेज वाला टैक्स हमारा इनपुट टैक्स क्रेडिट कहलाएगा। 2,20,000 यहाँ पर माइनस कर दिया तो नेट वैट आ गया हमारे पास 1,54,000। इसको जो है रमेश गवर्नमेंट के पास जमा करवाएगा। यहाँ पर यह भी देख लो, जब रमेश ने अलग से साइड में एक्साइज ड्यूटी और वैट का अमाउंट लिखा था तो इस एक्साइज ड्यूटी और वैट के अमाउंट को बोलते हैं हम इनपुट टैक्स क्रेडिट। और नेट टैक्स लाइबिलिटी निकालते समय हमने इनपुट टैक्स क्रेडिट को ही आउटपुट टैक्स में से माइनस करा था। तो समझ में आ रही है बात? यहाँ पर अगर मैं बात करूं कि इस सिस्टम के अंदर किसने कितना टैक्स पे करा, तो आप देख सकते हो tax paid to government, manufacturer ने जो है 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी पे करी और 2,20,000 का वैट पे करा। उसके बाद रमेश ने जो है 1,40,000 की एक्साइज ड्यूटी पे करी और 1,54,000 का वैट पे करा। अगर हम इन दोनों को टोटल करें, 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी और 1,40,000 का वैट, तो आएगा 3,40,000। और अगर हम 2,20,000 के वैट और 1,54,000 के वैट को ऐड करें तो आएगा 3,74,000। और यही एक्साइज ड्यूटी और यही वैट हमने सेल करते समय पर चार्ज करा था। आप देख सकते हो सेल करते टाइम पर हमने 3,40,000 की एक्साइज ड्यूटी और 3,74,000 का वैट चार्ज करा था। तो इससे हमें एक बात समझ में आती है कि कंज्यूमर के बिल में जो टैक्स लगा होता है वही टैक्स अल्टीमेटली गवर्नमेंट के पास पहुंचता है। उसमें से कुछ पोर्शन मैन्युफैक्चरर के थ्रू पहुंचता है, कुछ पोर्शन रिटेलर के थ्रू पहुंचता है, कुछ पोर्शन बीच में एजेंट के थ्रू पहुंचता है, लेकिन गवर्नमेंट के पास टोटल उतना ही टैक्स पहुंचा जितना टैक्स कंज्यूमर के बिल में लिखा हुआ था, यानी जितना टैक्स कंज्यूमर ने पे करा था, क्योंकि अल्टीमेटली सारा टैक्स का बर्डन तो कंज्यूमर के ऊपर ही जाता है। तो समझ में आ रही है आपको बात? अब जरा एक बार ये भी देख लेते हैं कि आखिर इस 1986 के बाद वाले सिस्टम से डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम कैसे खत्म हो गई। वैसे तो हमें समझ में आ गया कि कंज्यूमर के लिए प्रोडक्ट के ऊपर सिर्फ एक ही बार टैक्स लगा, लेकिन एक बार थोड़ा सा और डिटेल में समझ के देखते हैं। तो यहाँ पर देखो, ये सेम उसी तरह समझेंगे जैसे हमने पहले समझा था। परचेस करते टाइम पर 20 लाख के ऊपर एक बार एक्साइज ड्यूटी लगी थी जो कि आई थी 2 लाख। उसके बाद 22 लाख के ऊपर एक बार वैट लगा था जो कि आया था 2,20,000। इस 22 लाख के अंदर हमारा 20 लाख और 2 लाख इंक्लूड था। 20 लाख हो गया हमारे रॉ मटेरियल की अमाउंट और 2 लाख हो गया हमारा एक्साइज ड्यूटी की अमाउंट। तो 20 लाख के ऊपर एक बार एक्साइज ड्यूटी लग गई और इस 20 लाख के ऊपर एक बार वैट लग गया, और यहाँ पर जो 2 लाख की एक्साइज ड्यूटी थी उसके ऊपर वैट भी लग गया, यानी टैक्स के ऊपर टैक्स लग गया। लेकिन नए सिस्टम के अंदर गवर्नमेंट कहती है कि हम रमेश को इनपुट टैक्स क्रेडिट दे देंगे, यानी रमेश जो है इस परचेज वाले टैक्स के बर्डन को कंज्यूमर के ऊपर शिफ्ट नहीं करेगा।
रमेश जो है अपने रॉ मटेरियल की कॉस्ट के अंदर इस दो लाख की एक्साइज ड्यूटी के टैक्स को और दो लाख बीस हजार के वैट के टैक्स को इंक्लूड नहीं करेगा। ये पैसा हम रमेश को वापस दिलवा देंगे, यानी रमेश के आउटपुट टैक्स में से लेस करवा देंगे, रमेश को इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा। तो रमेश ने जो है इस बार परचेज वाले टैक्स को अपने रॉ मटेरियल की कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाया। तो हम बोल सकते हैं कि सेल करते टाइम पर जो रॉ मटेरियल की कॉस्ट थी उसके अंदर अभी तक टैक्स ऐड नहीं हुआ है। यहाँ पर सेल करते टाइम पर चौंतीस लाख की हमारी ट्रांजैक्शन वैल्यू आ रही थी और इस चौंतीस लाख के ऊपर हमने टेन परसेंट की एक्साइज ड्यूटी चार्ज करी थी। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इस चौंतीस लाख के अंदर कौन कौन सी अमाउंट इंक्लूड है, तो आप बता सकते हो इस चौंतीस लाख के अंदर बीस लाख इंक्लूड है, दस लाख इंक्लूड है, चार लाख इंक्लूड है। दस लाख का प्रोसेसिंग चार्ज हो गया और चार लाख का प्रॉफिट हो गया। लेकिन इस बार जो है इस चौंतीस लाख के अंदर ये दो लाख और दो लाख बीस हजार इंक्लूड नहीं है। यहाँ पर ये जो टैक्स की अमाउंट थी दो लाख की एक्साइज ड्यूटी और दो लाख बीस हजार का वैट जो परचेज करते टाइम पर पे करा था, ये इस चौंतीस लाख के अंदर इंक्लूड नहीं है, क्योंकि रमेश ने परचेज वाले टैक्स को अपनी कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाया था। तो ये टैक्स को हम काट देंगे, ये जो है इस चौंतीस लाख के अंदर इंक्लूड नहीं है। तो इस दो लाख की एक्साइज ड्यूटी और दो लाख बीस हजार की वैट के ऊपर टैक्स ऑन टैक्स की बात तो यहाँ पर खत्म हो गई। और साथ के साथ इस बीस लाख के ऊपर ये पहली बार टैक्स लग रहा है। इस चौंतीस लाख के अंदर बीस लाख की अमाउंट तो इंक्लूड थी, लेकिन उसके ऊपर जो परचेज के टाइम पर टैक्स लगा था वो टैक्स के अमाउंट को रमेश ने अपनी रॉ मटेरियल की कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाया। रमेश ने रॉ मटेरियल की कॉस्ट लिखी थी बीस लाख, उसके बाद उसने उसमें दस लाख का प्रोसेसिंग चार्ज ऐड करा था और चार लाख का प्रॉफिट ऐड करा था। और फाइनली जो हमारी ट्रांजैक्शन वैल्यू आई थी वो आई थी चौंतीस लाख। इस चौंतीस लाख के अंदर अभी तक एक बार भी टैक्स नहीं लगा है। तो यहाँ पर ये जो बीस लाख के ऊपर टेन परसेंट का एक्साइज ड्यूटी लग रही है, ये पहली बार लग रही है। बीस लाख के अमाउंट के ऊपर पहली बार टैक्स लग रहा है, उसके बाद दस लाख के ऊपर पहली बार लग रहा है और फिर ये चार लाख के ऊपर पहली बार लग रहा है। तो इनमें से कहीं पर भी डबल टैक्सेशन नहीं हो रहा। उसके बाद अगर मैं वैट की बात करूं तो वैट के अंदर भी सेम कहानी है। वैट के लिए जो हमारा टोटल आया था वो आया था सैंतीस लाख चालीस हजार। चौंतीस लाख के अंदर हमने एक्साइज ड्यूटी के अमाउंट को ऐड करा था तीन लाख चालीस हजार। उसके बाद जो हमारा टोटल आया था वो था सैंतीस लाख चालीस हजार। इस सैंतीस लाख चालीस हजार के ऊपर हमने टेन परसेंट का वैट लगाया था जो था हमारा three lakh seventy four thousand. अब वही सवाल मैं आपसे फिर से कर रहा हूँ कि सैंतीस लाख चालीस हजार के अंदर कौन कौन सी अमाउंट इंक्लूड थी। तो सबसे पहली बात इसके अंदर बीस लाख था, उसके बाद इसके अंदर दस लाख की अमाउंट थी और चार लाख की अमाउंट थी। तो ये तीनों अमाउंट तो इसके अंदर थी, लेकिन इस बार जो है इसके अंदर ये दो लाख की एक्साइज ड्यूटी और दो लाख बीस हजार का वैट नहीं था, क्योंकि रमेश ने परचेज वाले टैक्स को साइड में अलग से लिखा हुआ है, इसको कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाया। तो ये दो लाख और दो लाख बीस हजार इस बार इस सैंतीस लाख चालीस हजार का पार्ट नहीं है। और यहाँ पर ये जो बीस लाख का अमाउंट है इसके ऊपर पहली बार वैट चार्ज हो रहा है। इससे पहले जो इसके ऊपर वैट चार्ज हुआ था उसको तो रमेश ने साइड में लिख लिया था। तो बीस लाख के ऊपर पहली बार वैट चार्ज हो रहा है, दस लाख के ऊपर पहली बार वैट चार्ज हो रहा है और चार लाख के ऊपर पहली बार वैट चार्ज हो रहा है। लेकिन यहाँ पर एक बात का और ध्यान रखना है कि वैट जो है एक्साइज ड्यूटी के ऊपर भी चार्ज होता है। वैट जो है ट्रांजैक्शन वैल्यू और एक्साइज ड्यूटी के टोटल पे चार्ज होता है। तो ये जो तीन लाख चालीस हजार की एक्साइज ड्यूटी थी इसके ऊपर भी वैट चार्ज हो गया। इस सैंतीस लाख चालीस हजार के अंदर ये तीन लाख चालीस हजार भी इंक्लूड है। ये तीन लाख चालीस हजार हमारा एक टैक्स का अमाउंट है जिसके ऊपर एक और टैक्स चार्ज हो रहा है। तो ये हमारा टैक्स ऑन टैक्स का केस है। तो 1986 के बाद के सिस्टम के अंदर भी कहीं कहीं पर टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम रह गई। यहाँ पर आप देख सकते हो एक्साइज ड्यूटी के ऊपर वैट चार्ज हो रहा है। तो जब एक्साइज ड्यूटी चार्ज करी थी तो वहां पर तो ना ही डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम थी और ना ही टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम थी। लेकिन क्योंकि वैट जो है वो सेल प्राइस और एक्साइज ड्यूटी के टोटल के ऊपर ही चार्ज होता है, इसीलिए वैट के अंदर टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम आ जाती है। तो 1986 के बाद भी कहीं कहीं पर टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम रह गई। तो इसी को जो है धीरे धीरे सॉल्व करा गया, कहीं कहीं पर टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम को दूर करा गया। सबसे पहले 1986 में मॉडवेट का सिस्टम आया था, उसके बाद 2000 में सेनवेट का सिस्टम आया, फिर 2004-5 में वैट का सिस्टम आया। तो बार बार गवर्नमेंट कोशिश कर रही थी कि हम टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम को भी खत्म कर दें, लेकिन वो प्रॉब्लम खत्म नहीं हो पा रही थी। तो इसीलिए जो है फाइनली 2017 में हमारा जीएसटी आया, जिसने हमारी सभी प्रॉब्लम्स को एक साथ दूर कर दिया। अलग अलग बहुत सारे टैक्सेस की प्रॉब्लम भी दूर कर दी, यानी मल्टीपल टैक्सेस की प्रॉब्लम भी खत्म हो गई, टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम को भी खत्म कर दिया, यानी कास्केडिंग इफेक्ट खत्म हो गया। डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम तो पहले ही खत्म हो चुकी थी। तो अब अगर मैं जीएसटी की बात करूं कि जीएसटी आने के बाद हमारा टैक्स का सिस्टम किस तरह काम कर रहा है, तो अगर आफ्टर जीएसटी बात करें तो आफ्टर जीएसटी ना ही कोई एक्साइज ड्यूटी थी और ना ही कोई वैट था। यहाँ पर तो चार तरीके के टैक्सेस थे जो हमने अभी थोड़ी देर पहले देखे थे। एक था हमारा सीजीएसटी, एक था हमारा एसजीएसटी, एक था हमारा आईजीएसटी और एक था हमारा यूटीजीएसटी। मैंने आपको चार तरीके के टैक्स बताए थे। सबसे पहले हमारे जो मेन दो कॉमन टैक्सेस हैं वो है सीजीएसटी और एसजीएसटी। सबसे पहले हम इसके बारे में बात करेंगे। गवर्नमेंट जो है कहती है कि आप कोई भी सामान की परचेज और सेल करो, उसके ऊपर हम जीएसटी चार्ज करेंगे। यहाँ पर रमेश ने रॉ मटेरियल परचेज करा तो उसके ऊपर गवर्नमेंट कह रही है कि हमें जो है जीएसटी दे दो। उसके बाद रमेश ने रॉ मटेरियल सेल करा तो गवर्नमेंट ने उसके ऊपर भी जीएसटी मांग लिया। तो ये तो फिर वही बात आ गई, एक बार परचेज के ऊपर जीएसटी लग रहा है, उसके बाद सेल के ऊपर भी जीएसटी लग रहा है। तो अब आप बोलोगे कि क्या यहाँ पर डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम नहीं आती? तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम नहीं आती। जिस तरह 1986 के बाद वाले सिस्टम में डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम नहीं आ रही थी, क्योंकि जो सेलर था उसको बोल दिया जाता था कि तुम जो है अपने परचेज वाले टैक्स को अपने प्रोडक्ट की कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाओगे, जो टैक्स तुमने परचेज करते समय पर पे करा था उस टैक्स को तुम अलग से लिख लोगे और फिर बाद में अपने सेल वाले टैक्स में से अपने परचेज वाले टैक्स को लेस कर लेना। तो इनपुट टैक्स क्रेडिट के सिस्टम बनाने की वजह से डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम खत्म हो चुकी थी। तो जीएसटी के अंदर भी इस बात को समझा गया कि अगर हम इनपुट टैक्स क्रेडिट का सिस्टम लाते हैं तो उससे डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है। तो जीएसटी के अंदर भी इनपुट टैक्स क्रेडिट का सिस्टम है, यहाँ पर भी परचेज वाले टैक्स को अलग से लिख लिया जाता है और फिर सेल वाले टैक्स में से परचेज वाले टैक्स को लेस कर लिया जाता है।
अगर हम जीएसटी की बात करें तो यहाँ पर इस एग्जाम्पल के लिए लेट सपोज हम मान के चलते हैं कि हमारे जीएसटी का रेट है बीस परसेंट, यहाँ पर तो लिखा है दस परसेंट, लेकिन हम कह रहे हैं कि जीएसटी का रेट है बीस परसेंट। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि हमारे पास दो तरीके की गवर्नमेंट होती है, एक होती है सेंट्रल गवर्नमेंट और एक होती है स्टेट गवर्नमेंट। दोनों ही गवर्नमेंट को काम करने के लिए पैसे की जरूरत होती है। स्टेट गवर्नमेंट को भी पैसा चाहिए और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पैसा चाहिए। तो जीएसटी के अंदर साफ साफ बोल दिया गया कि जब भी हम जीएसटी चार्ज करेंगे तो उसमें से आधा जीएसटी का पैसा स्टेट गवर्नमेंट के पास चले जाएगा और आधा जीएसटी का पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चले जाएगा। तो यहाँ पर जो जीएसटी का रेट था वो था बीस परसेंट, लेकिन स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच डिसाइड हुआ कि इस बीस परसेंट को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। दस परसेंट जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चले जाएगा और दस परसेंट का जीएसटी जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के पास चले जाएगा। तो हम क्या करते हैं, हम पहले से ही बीस परसेंट की जगह पर दस दस परसेंट का जीएसटी चार्ज करते हैं। दस परसेंट का सेंट्रल गवर्नमेंट का जीएसटी चार्ज होगा और दस परसेंट का स्टेट गवर्नमेंट का जीएसटी चार्ज होगा, यानी दस परसेंट का सीजीएसटी चार्ज होगा और दस परसेंट का एसजीएसटी चार्ज होगा। टोटल तो बीस परसेंट ही हो गया। तो यहाँ पर रॉ मटेरियल का प्राइस था बीस लाख, उसके ऊपर डायरेक्टली दस परसेंट का सीजीएसटी चार्ज होगा और दस परसेंट का एसजीएसटी चार्ज होगा। ये जो दस परसेंट का सीजीएसटी चार्ज हुआ है ये इस बीस लाख के ऊपर चार्ज हुआ है, और जो दस परसेंट का एसजीएसटी चार्ज हुआ है ये भी इस बीस लाख के ऊपर चार्ज हुआ है। तो बीस लाख का दस परसेंट हो गया दो लाख, तो दो लाख रुपए का जीएसटी जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चला गया और दो लाख का जीएसटी जो है स्टेट गवर्नमेंट के पास चला गया। तो सेंट्रल और स्टेट दोनों को अपना अपना रेवेन्यू मिल गया और फाइनली ये जो रॉ मटेरियल का प्राइस आ गया वो आ गया चौबीस लाख। अब देखो दिक्कत कहाँ आती थी, इससे पहले के सिस्टम के अंदर डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम तो खत्म हो चुकी थी, लेकिन टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम अभी भी बची हुई थी, क्योंकि हम जो है सबसे पहले रॉ मटेरियल के प्राइस के ऊपर एक्साइज ड्यूटी चार्ज करते थे, उसके बाद उसके टोटल के ऊपर वैट चार्ज करते थे। तो जब भी वैट चार्ज करा जाता था तो वैट जो है रॉ मटेरियल के प्राइस के ऊपर भी चार्ज हो जाता था और साथ के साथ एक्साइज ड्यूटी के अमाउंट के ऊपर भी चार्ज हो जाता था। तो इसीलिए जो है वैट के अंदर टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम आ जाती थी। लेकिन जीएसटी आने के बाद जीएसटी ने साफ साफ बोला कि जो भी टैक्स चार्ज होगा वो सीधे सीधे रॉ मटेरियल के प्राइस के ऊपर होगा, तो चाहे सीजीएसटी हो चाहे एसजीएसटी हो, दोनों के दोनों बीस लाख के ऊपर ही चार्ज होंगे। तो यहाँ पर आ गया चौबीस लाख। ये जो है वो प्राइस है जिस प्राइस पर रमेश मैन्युफैक्चरर से रॉ मटेरियल परचेज करेगा। तो यहाँ पर रमेश ने मैन्युफैक्चरर को दो लाख का सीजीएसटी दे दिया और दो लाख का एसजीएसटी दे दिया। तो मैन्युफैक्चरर जो है इस सीजीएसटी और एसजीएसटी को गवर्नमेंट के पास जमा करवा देगा। तो गवर्नमेंट को इस बीस लाख के ऊपर टैक्स मिल गया। लेकिन यहाँ पर गवर्नमेंट रमेश से बोल रही है कि तुम अपनी रॉ मटेरियल की कॉस्ट को चौबीस लाख नहीं मानोगे बल्कि बीस लाख ही मानोगे। तुम जो है ये दो लाख के सीजीएसटी और एसजीएसटी को साइड में अलग से लिख के रख लो, बाद में तुम अपने सेल वाले टैक्स में से इसको लेस कर लेना। तो रमेश ने बोला ठीक है। रमेश ने यहाँ पर लिखा इनपुट टैक्स क्रेडिट और उसके नीचे लिख दिया दो लाख का सीजीएसटी और दो लाख का एसजीएसटी। तो ये सीजीएसटी और एसजीएसटी रमेश को वापस मिल जाएगा, बाद में रमेश इसको लेस कर लेगा। तो रमेश के लिए रॉ मटेरियल की कॉस्ट बन गई बीस लाख। उसके बाद रमेश ने इसके ऊपर दस लाख का प्रोसेसिंग चार्ज लगाया और फिर रमेश के पास फाइनल प्रोडक्ट की कॉस्ट आई तीस लाख। अब रमेश जो है इस तीस लाख के ऊपर अपना प्रॉफिट ऐड करेगा चार लाख का। तो चार लाख का प्रॉफिट ऐड करने के बाद ट्रांजेक्शन वैल्यू आई चौंतीस लाख। तो आप सेल करते टाइम पर भी जीएसटी लगेगा।
तो यहाँ पर चौंतीस लाख के ऊपर टेन परसेंट का सीजीएसटी लगेगा और इसी चौंतीस लाख के ऊपर टेन परसेंट का एसजीएसटी लगेगा। तो तीन लाख चालीस हजार का सीजीएसटी हो गया और तीन लाख चालीस हजार का एसजीएसटी हो गया। तो फाइनल जो प्राइस आया वो आया चालीस लाख अस्सी हजार। तो कंज्यूमर को ये प्रोडक्ट चालीस लाख अस्सी हजार में मिलेगा और इस चालीस लाख अस्सी हजार के अंदर तीन लाख चालीस हजार का सीजीएसटी और तीन लाख चालीस हजार का एसजीएसटी आ चुका है। तो अब यहाँ पर रमेश की लाइबिलिटी है कि वो इस सीजीएसटी और एसजीएसटी को गवर्नमेंट के पास जमा करे। तो रमेश बोलता है कि ये तो मैं जमा कर दूंगा, लेकिन पहले मेरा परचेज वाला टैक्स लेस करवाओ। तो गवर्नमेंट कहती है कर लो। तो रमेश ने तीन लाख चालीस हजार का आउटपुट सीजीएसटी पे करना है, लेकिन रमेश कह रहा है कि इसमें से मैं अपना इनपुट सीजीएसटी लेस करूंगा। और फिर फाइनली जो रमेश के लिए नेट सीजीएसटी टैक्स पेबल आएगा वो आएगा एक लाख चालीस हजार। और फिर अगर हम एसजीएसटी की बात करें तो सेम एसजीएसटी के अंदर भी यही होगा कि आउटपुट एसजीएसटी था तीन लाख चालीस हजार, उसमें से इनपुट एसजीएसटी लेस करा दो लाख और फाइनली जो नेट एसजीएसटी टैक्स पेबल आया वो आया एक लाख चालीस हजार। तो यहाँ पर रमेश जो है गवर्नमेंट के पास एक लाख चालीस हजार का एसजीएसटी पे करेगा और एक लाख चालीस हजार का सीजीएसटी पे करेगा। तो अब आफ्टर जीएसटी अगर मैं आपसे पूछूं कि गवर्नमेंट के पास कितना टैक्स गया, तो हम बता सकते हैं रमेश ने जो है मैन्युफैक्चरर को चौबीस लाख की पेमेंट करी थी और इस चौबीस लाख के अंदर दो लाख का सीजीएसटी था और दो लाख का एसजीएसटी था। तो मैन्युफैक्चरर के थ्रू गवर्नमेंट के पास दो लाख का सीजीएसटी गया और दो लाख का एसजीएसटी गया। उसके बाद रमेश ने यहाँ पर गवर्नमेंट को कितना सीजीएसटी पे करा, एक लाख चालीस हजार, और कितना एसजीएसटी पे करा, एक लाख चालीस हजार। तो दो लाख का मैन्युफैक्चरर का सीजीएसटी और एक लाख चालीस हजार का रमेश का सीजीएसटी, टोटल कितना हो गया, तीन लाख चालीस हजार। तो यहाँ पर आप देख सकते हो रमेश ने जब कंज्यूमर के लिए बिल बनाया था तो उसके अंदर तीन लाख चालीस हजार का सीजीएसटी ही लिखा था। और अगर हम एसजीएसटी की बात करें तो मैन्युफैक्चरर ने दो लाख का एसजीएसटी पे करा था और रमेश ने एक लाख चालीस हजार का एसजीएसटी पे करा, तो टोटल हो गया तीन लाख चालीस हजार। तो यहाँ पर कंज्यूमर के लिए जो बिल बना था उसके अंदर एसजीएसटी तीन लाख चालीस हजार ही था। यानी कंज्यूमर के पास जो बिल होता है उसमें जितना टैक्स लगा होता है उतना ही टैक्स टोटल मिला के गवर्नमेंट को मिलता है। तीन लाख चालीस हजार का सीजीएसटी और तीन लाख चालीस हजार का एसजीएसटी कंज्यूमर ने पे करा और यही तीन लाख चालीस हजार और तीन लाख चालीस हजार टोटल गवर्नमेंट को मिला। लेकिन इसमें से कुछ पैसा रमेश के थ्रू मिला और कुछ पैसा मैन्युफैक्चरर के थ्रू मिला। तो समझ में आ रही है बात? थोड़ा बहुत आपको जीएसटी का सिस्टम क्लियर हो गया। बाकी अभी तो हमने शुरू करा है, इसके अंदर तो हम बहुत सारे एग्जाम्पल देखेंगे, तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको सारी बातें क्लियर होती जाएंगी। अभी एक बार एक छोटा सा एग्जाम्पल और देखते हैं, तब जाके आपको बात और अच्छे से समझ में आ जाएगी। इसके अंदर जो है ये हमारा रमेश है। ये रमेश जो है दिल्ली में रहता है, दिल्ली में ये बिजनेस करता है। तो इसने जो है दिल्ली के ही एक डीलर से बात करी जिसका नाम था मोहन। रमेश ने जो है मोहन से one thousand pair of shoes purchase करे। तो यहाँ पर अगर मैं बायर की बात करूँ तो बायर है हमारा रमेश और सेलर है हमारा मोहन, और बायर भी हमारा दिल्ली का है और सेलर भी हमारा दिल्ली का है, यानी विद इन स्टेट परचेज और सेल हो रही है। जीएसटी के अंदर हमें एक बात का अच्छे से ध्यान रखना पड़ता है कि आखिर जो परचेज और सेल हो रही है वो विद इन स्टेट हो रही है या अलग अलग स्टेट्स में हो रही है। अलग अलग स्टेट्स का मतलब है कि बायर अलग स्टेट का है और सेलर अलग स्टेट का है। यहाँ पर हमारे इस एग्जाम्पल के अंदर बायर भी दिल्ली में है और सेलर भी दिल्ली में है। तो रमेश ने जो है मोहन से एक हज़ार पेयर ऑफ शूज परचेज करे एक पेयर का प्राइस था डेढ़ सौ। तो यहाँ पर अगर हम इसका प्राइस निकालें तो एक हज़ार पेयर का प्राइस कितना हो गया, एक पेयर का प्राइस डेढ़ सौ था तो एक हज़ार का हो जाएगा डेढ़ लाख। तो डेढ़ लाख हमारा एक हज़ार पेयर का प्राइस आ गया, जिस प्राइस पर मोहन रमेश को शूज सेल करेगा। लेकिन यहाँ पर गुड सेल करा जा रहा है तो सेल अमाउंट पर जीएसटी भी लगेगा। मैंने आपको अभी बताया कि गुड सेल करो चाहे सर्विसेज सेल करो, दोनों के ऊपर ही जीएसटी चार्ज होता है। आप सर्विसेज सेल बोल लो या सर्विसेज रेंडर बोल लो, एक ही बात है। तो यहाँ पर डेढ़ लाख के ऊपर जीएसटी लगेगा। लेट सपोज इस एग्जाम्पल में हमने मान लिया कि बारह परसेंट जीएसटी का रेट है। अब अगर आप बारह परसेंट को डिवाइड करोगे तो छह परसेंट आप सीजीएसटी बोल सकते हो और छह परसेंट आप एसजीएसटी बोल सकते हो, तो वो एक अलग बात है। लेकिन जीएसटी का रेट है बारह परसेंट। अभी हम इसको एसजीएसटी और सीजीएसटी में डिवाइड नहीं कर रहे। तो डेढ़ लाख पे बारह परसेंट का जीएसटी लग गया तो आ गया हमारा अठारह हजार। तो आप इसको टोटल करोगे कितना आएगा, one lakh sixty eight thousand. तो मोहन जो है रमेश को one lakh sixty eight thousand में one thousand pair of shoe supply करेगा। तो रमेश ने जो है मोहन को one lakh sixty eight thousand rupees pay करा, जिसके अंदर अठारह हजार का जीएसटी भी आ गया। अब यहाँ पर रमेश ने मोहन से शूज को परचेज करा और आगे सुमित को ये शूज सेल कर दिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि रमेश के लिए शूज की कॉस्ट कितनी थी तो आप बोलोगे वन लाख सिक्सटी एट थाउजेंड। तो मैं बोल रहा हूँ ये गलत है। रमेश के लिए शूज की कॉस्ट थी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। मैंने आपको अभी बताया रमेश ने पहले शूज को परचेज करा और फिर रमेश जो है शूज को सेल कर रहा है। यहाँ पर हम सारी बातचीत कर रहे हैं रमेश के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो रमेश ने जो परचेज करते टाइम पर टैक्स पे करा था वो टैक्स रमेश के लिए इनपुट जीएसटी कहलाएगा। यहाँ पर ये अठारह हजार रुपए रमेश को वापस मिल जाएंगे। जब रमेश इन शूज को सेल करेगा तो उस टाइम पर भी रमेश जीएसटी चार्ज करेगा, तो उस सेल वाले जीएसटी में से रमेश अपने परचेज वाले जीएसटी को लेस कर लेगा। तो यहाँ पर ये अठारह हजार का परचेज वाला जीएसटी रमेश की शूज की कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा। तो हम बोलेंगे कि रमेश के लिए शूज की कॉस्ट डेढ़ लाख रुपए ही है। तो यहाँ पर रमेश के लिए शूज की कॉस्ट डेढ़ लाख आएगी, उसके ऊपर रमेश ने एक लाख का अपना प्रॉफिट ऐड करा और फाइनली ढाई लाख में सुमित को शूज सेल करे। ढाई लाख का मतलब हम ऐसे ही बोल सकते हैं कि हजार पेयर शूज बेचे थे, एक पेयर ढाई सौ रुपए का हो गया। इस तरीके से भी आप बोल सकते हो। डेढ़ लाख रमेश के शूज की कॉस्ट थी, जिसके ऊपर उसने एक लाख का प्रॉफिट ऐड करके ढाई लाख में सुमित को शूज बेच दिए। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना कि सुमित भी दिल्ली में ही रहता है, क्योंकि रमेश जो है इस टाइम पर सेलर है और सुमित जो है हमारा बायर है। तो बायर और सेलर दोनों के दोनों दिल्ली में रहते हैं। तो अब रमेश जो है सेल के ऊपर जीएसटी चार्ज करेगा। मैंने आपको अभी बताया सेल करते टाइम जो जीएसटी चार्ज करते हैं उसको बोलते हैं आउटपुट जीएसटी। तो बारह परसेंट का जीएसटी का रेट था, ढाई लाख का बारह परसेंट हो गया तीस हजार। तो तीस हजार का जीएसटी लगाकर रमेश जो है सुमित को दो लाख अस्सी हजार में इन शूज को बेच देगा। तो सुमित ने दो लाख अस्सी हजार रुपये रमेश को दिए, जिसमें तीस हजार का जीएसटी आ गया।
अब रमेश की ये लाइबिलिटी है कि रमेश जो है इस तीस हजार के जीएसटी को गवर्नमेंट के पास जमा करे। तो रमेश कह रहा है कि इस तीस हजार के जीएसटी में से मैं अपने अठारह हजार के इनपुट जीएसटी को लेस करूंगा और बैलेंस जो आएगा उसको मैं गवर्नमेंट के पास जमा करवाऊंगा। तो यहाँ पर अगर हम रमेश का टैक्स पेबल निकालें तो कैसे निकलेगा? रमेश जो है अपने आउटपुट जीएसटी में से अपना इनपुट जीएसटी लेस करेगा और जो भी बैलेंस आएगा वो रमेश के लिए टैक्स पेबल होगा, यानी बारह हजार रुपये रमेश गवर्नमेंट के पास जमा करवाएगा। अब एक बात का आपको ध्यान रखना है कि रमेश ने जो अठारह हजार का टैक्स पे करा था, ये टैक्स भी गवर्नमेंट के पास पहुंच गया। ये अठारह हजार का टैक्स किसने जमा करा था? ये जो है मोहन ने गवर्नमेंट को जमा करा था। तो गवर्नमेंट के पास टोटल कितना टैक्स पहुंच गया? अठारह हजार का टैक्स मोहन ने जमा करा और बारह हजार का टैक्स रमेश ने जमा करा। टोटल तीस हजार का टैक्स गवर्नमेंट के पास पहुंच गया। यही तीस हजार रुपए यहाँ पर आउटपुट जीएसटी के अंदर लिखा था। जो सुमित को बिल मिला था शूज परचेज करने पर, उस बिल के अंदर तीस हजार का जीएसटी लिखा हुआ था, यानी गवर्नमेंट के पास टोटल तीस हजार का टैक्स गया था। तो समझ में आ रही है बात? अब यहाँ पर देखो अकाउंट्स के अंदर जो हमारा इनपुट जीएसटी होता है इसको रमेश अपना एसेट बोलेगा और जो आउटपुट जीएसटी होता है उसको रमेश अपना लाइबिलिटी बोलेगा। अब ऐसा क्यों बोला गया? तो ध्यान से समझो, अगर कोई भी चीज हमें फ्यूचर में बेनिफिट देती है तो वो चीज हमारी एसेट कहलाती है। ये बात तो हमें अच्छे से पता है। जो टैक्स रमेश ने परचेज करते टाइम पर पे करा वो टैक्स रमेश के लिए एसेट बन जाएगा, क्योंकि रमेश बोलेगा कि ये जो टैक्स मैंने अभी पे करा है इस टैक्स का बेनिफिट मुझे बाद में मिलेगा। बाद में जब मेरा आउटपुट जीएसटी आएगा तो उस आउटपुट जीएसटी में से मैं अपने इस इनपुट जीएसटी के टैक्स का बेनिफिट ले सकता हूँ। फ्यूचर में ये इनपुट जीएसटी रमेश अपने आउटपुट जीएसटी में से लेस कर सकता है। मैंने आपको ये बताया हुआ है कि टैक्स पे करने की लाइबिलिटी सेलर के ऊपर होती है, ना कि बायर के ऊपर। तो रमेश जब सुमित को गुड सेल करेगा तो उस टाइम पर रमेश सेलर होगा और आउटपुट जीएसटी सेलर के लिए लाइबिलिटी होता है। रमेश के सर पे लाइबिलिटी है कि वो तीस हजार का जीएसटी बायर से कलेक्ट करे और इस जीएसटी को गवर्नमेंट के पास जमा करवाए। तो आउटपुट जीएसटी हमेशा सेलर के लिए लाइबिलिटी होता है। तो यहाँ पर रमेश बोल रहा है कि इस लाइबिलिटी को पे करने से पहले मेरे पास कुछ असेट है, कुछ बेनिफिट है जिसको मैं अपनी इस लाइबिलिटी में से लेस कर सकता हूँ। तो यहाँ पर आउटपुट जीएसटी जो कि रमेश की लाइबिलिटी है उसमें से रमेश ने अपना इनपुट जीएसटी जो कि रमेश का एसेट है उसको लेस कर लिया और जो बैलेंस आ गया वो बैलेंस रमेश के लिए टैक्स पेबल हो गया। और हमें अच्छे से पता है कि असेट का हमेशा डेबिट बैलेंस आता है और लाइबिलिटी का हमेशा क्रेडिट बैलेंस आता है। तो इसीलिए इनपुट जीएसटी का हमेशा डेबिट बैलेंस आएगा और आउटपुट जीएसटी का हमेशा क्रेडिट बैलेंस आएगा। अभी इनको अकाउंटिंग के अंदर कैसे यूज करा जाएगा उसके बारे में भी आगे चल के बात करेंगे। हम जो है धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, एक एक स्टेप करके आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको इतनी बात समझ में आ गई, ये एग्जाम्पल आपको क्लियर हो गया।